वेलकम बैक तू दा चैनल एवरीवान तो सवागत है आप सब का एक न्यूव एपिसोड में तो कल रात गंगा किनारे थोड़े स्पून के पल बिताने के बाद आज हमारा प्लैन है नीर वाटरफाल देखने का और कोई अच्छा सा भीच देखकर वहाँ पर रिलैक्स करने का पर उससे पहले मैंने आपको बताया हिनकी हम रुके थे गुर्तवारा शिरी हिमकुन साहिब में बहुत ही अच्छी जगा है उने के लिए सापसुतरे रूम्स है यहां पर और खुबसूरत कार्डन्स बने हुए हैं और सबसे अच्छी बात आप लोग गुर्तवारा साहिब के दर्शन कर सकते हैं बहुत ही अच्छी जगा है और एक बात के गुर्दवारा साहिम में जब श्री हेमकुंड साहिब की यत्रा शुरू होती है तो उसके लिए यहां पर बहुत अच्छी तरह से परबंद किये जाते हैं तो आपको यहां पर रहने के लिए जगा मिल जाएगी बहुत सारे रूम्स हैं इनके पास बातरूम्स बहुत अच्छे हैं साफसफाई बहुत अच्छी है और जो इस साल की श्री हेमकुंड साहिब की यात्रा है वो शुरू हो रही है 25 मई से तो अगर आप लोगों को उसके कोई बी इंफर्मेशन चाहिए तो वो भी आप लोग नीचे पूछ सकते हैं मैंने उसके उपर भी एक पूरी वीडियो बनाई हुई है डिटेल इंफर्मेशन की तो वो भी आप लोग जरूर देखिएगा ठीक है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक को मिल जाएगा और यह है गुर्दबारा साहिब की में एंट्रेंस बाहर में रोड से और यहां से आप रूम्स के बारे में पूछ सकते हैं और यहां से अंदर जा सकते हैं दर्शिन करने के लिए और यह आगे रास्ता जाता है आपकी कार पार्किंग लिए और वाकी सब को मिल जाएगा तो चलिए फिर चलते हैं दीर वाटर पार्ट की तर यहां पर कितनी ज्यादा ट्राफिक है पूरा रास्ता ऐसे ही है तो हमने अभी दो किलोमेटर आए हैं पूरे डेड़ गंटे में और यह जो सामने रास्ता जाता है यह जाता है उपर नीर वाटर पाल को और आगे आजाएगा शिप पुरी अगर आप इसी रोड पर रहते हैं में और यहां से बोर्ड पर तो यह लिखाया है पचास मेटर वहां पर बुकिंग ओफिस है और आगे शायद दो किलोमेटर होगा और नीर वाटर पाल पर जाने के लिए आपकी एंट्री भी होगी आपकी 40 रुपीज पर परसन की एंट्री होगी करते हैं वाट बुकिंग पर शजपकी एंट्री प्राइब करिए आपकी एंट्स रखकी ₹चचट कर हमें प्राइब कर दोदोसी एंट्ट्सियों कर दोड होगी एंट्स पर जाफकी तरूब अगर एक पर पैर स्लिप खुआ तो सीधा ही नीचे जाओगे नीर वाटरपाल वैसे तो बहुत ही अच्छी जगा है देखने के लिए बट जब ज़्यादा क्राउड हो जाता है तो वो थोड़ी सी प्रोब्लम आती है तो आप लोगों ने यही कोशिश करनी है कि जितना उपर तक आप लोग जा पाएंगे उतना ही आपको वहाँ पर क्राउड कम मिलेगा और सुबा जल्दी यहाँ पर आजाएंगे तो अच्छा रहेंगे जिएफ़े गदाट जिए हैं ने जब पर तक पर भाएंगे जड़को रहे हैं तो यह है नीर वाटरपॉल और इतना जदा रश हो गया है यहां पर वीकेंड्स पर यहां पर काफी रश हो जाता है और लोग क्या करते हैं वो मैं आपको भी दिखाता हूं यह देखें तो ऐसे इन्वाइरमेंट को फिराब किया जाता है संजूर क्या एक्सपिरियंस है वाटरफॉल का बहुत ही गटिया ओह हो मुझे के पसंद आए एक परसंद भी नहीं है वहां पर सामने है वाटरफॉल और यह रास्ता आगे जाता है व्यूपॉइंट की तरफ तो फिर अभी हम बैक साइड से आये हैं यहां पर और यह जो रास्ता है यह जाता है नीचे अक्षमन जूला की और और यहां से आपको रास्ता मिल जाएगा नीचे बीच तक जाने का तो हम अभी यहां पर जाएंगे नीचे तो वहां से सामने राफ्टिंग स्टार्ट होती है तो यह जो प्लेस है यह अक्षमन जूला के पास ही है उससे थोड़ी सी आगे तो वीकेंड्स पर तो बहुत सारे लोग यहां पर इंजूए करने के लिए आते हैं तो यहां पर आपको ठंडी ठंडी हवा चलेगी और वो सामने देखिए बहुत अच्छे व्यूज है और आप गंगा के बिल्कुल पास में आकर बैठ सकते हैं और इंजूए कर सकते हैं तो अगर आप लोग पानी के नीचे से पत्थर को देख सकते हैं तो इसका मतलब है कि पानी बहुत ही साफ है तो अच्छली क्या होता है कि सर्दियों के वक्ते में पानी ज्यादा साफ रहता है क्योंकि ग्लेशियर जैसे ही पिगलते हैं तो सीधा पानी यहां पर आ जाता है और पानी का रंग भी ग्रीन जैसा है अगर यही हम जून जुलाई में देखेंगे तो यही पानी आपको ब्राउन कलर का मिलेगा क्योंकि बारिशोनी शुरू हो जाती है और बारिश के कारण बहुत सारी मिट्टी जो है वो पहाड़ों से गंगा में आ जाती है तो अभी तो पानी बहुत ही साफ है बहुत ही साफ है तो यह आपको यहां से आइडिया हो जाएगा यह देखेंगे तो यार अभी हम रिशी के बैक साइड से जो रास्ता आता है उसकी तरफ आए है तो यहां पर भी काफी रश था पहले तो तो अभी हमें जाना है वैसे बीटलेस आश्रम तो देखते हैं के शाम को खुला होता है कि नहीं क्योंकि पांच बजने वाले हैं तो आई तिंक के पांच बजे तक की खुला होगा बड़ यह जो रास्ता है इससे आपको पूरे रिशी केश के व्यूज देखने को मिलेंगे देखते हैं अभी और आपको भी दिखाते हैं कैसे व्यूज है यहां से आप देख सकते हैं यहां पर नीचे पूरा शहर है वो सामने गंगा जूला और इस साइड पर है राम जूला तो यह रास्ता जाता है बीटलेस आश्रम को अभी देखते हैं कि आश्रम खुला है या फिर नहीं क्यूंकि पांच बजे तक खुला होता है और हम और टाइम ओर्ड़ाडी साढ़े पांच होने वाले हैं कि आश्रम या फिर चुरासी कुटिया और इसके साथ यह लिखा हुआ है कि राजा जी टाइगर रिजर्व तो आइठिंक यह राजा जी टाइगर रिजर्व का पार्ट है और यहां पर स्टूडेंट्स के लिए फीस है 40 रूपीज और जितने भी इंडियन्स होंगे उनके लिए फीस है यहां पर 150 और सीनियर सिटिजन के लिए 75 और पॉर्नर्स के लिए 600 तो काफी कोस्टली है तो यहां से भी आप लोग गंगा किनारे जा सकते हैं और वह दूसरी साइड पर गंगा की वहां पर एक बहुत ही अच्छा न्यू रास्ता बनाया गया है जिस पर के आप लोग सैर कर सकते हैं साइक्लिंग कर सकते हैं वहां से शुडू हो जाता है जानकी सेतु से वह जो न्यू बना है ब्रिज और वहां तक जाता है वह पूरा तो अभी हम आ चुके हैं पर्मारत आश्रम में और जो पीछे का गेट है उससे हमने एंट्री किया है और आज आप अंदर से भी आश्रम दिखाएंगे अच्छे से तो बीतले आश्रम तो फुला नहीं था तो इसकी जगा पर आज हम पर्मारत आश्रम को देखते हैं तो यहां पर भी रूम्स मिल जाते हैं बट ओनलाइन बुकिंग करनी पड़ती है तो आई थिंक के जो शाम की आरती है वो शुरू हो चुकी है करता है करिए तति अधने हैं रखने कहा वाइ रहा हुप टोखिए प्राद को पारने का यजए प्राद किता है कि दोख हुआ रहा हुआ है करें दोखेंक कि अद्री कि आधने को रृच्ग राद कर रहा है तो गंगा के किनारे शाम के वक्त और संसेट होते हुए तो देखना एक बहुत एच्छक स्पिरियंस है तो जब भी आएं ये बिल्कुल मत मिस्ट करना तो अभी हम यहां पर आए हैं कोल्ड कोफी पीने बड़ी सी स्ट्रोंग लेंगे ताके हमें अभी राज का सफर करना है यह हमारी कोफी तो यह थी वह शोप परमारत आश्रम से बिल्कुल बाहर आते ही रिशिकेश गूमने के बाद अब हम जा रहे हैं वापिस गर तो यहां पर रुके हैं कुछ खाने के लिए तो आई होप कि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपने प्रेंट्स के साथ शेयर करना थैंक्स पर वॉचिंग दा वीडियो